Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक वीडियोस की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
तो दोस्तों, कुछ दिनों पहले हमने अननोन सोर्सेज वाली जो है वीडियो बनाई थी, अननोन सोर्सेज एप्लीकेशन वाली परमिशन वाली जो वीडियो बनाई थी, उसमें बहुत सारे व्यूअर्स ने हमें ये कहा था कि बाकी की जो परमिशंस है स्पेशल ऐप एक्सेस की, उस पर भी डिटेल्ड वीडियो बनाए। तो आज की इस वीडियो में हमने स्पेशल ऐप एक्सेस में जितनी भी आपको परमिशंस मिलती है उसके बारे में बताया है और टाइम टू टाइम आपको उन सभी परमिशंस को चेकआउट करना ज़रूरी है। तो सारी चीज़ें हमने आज की इस वीडियो में एक्सप्लेन की है। तो जो लोग जानते हैं डिटेल में वो लोग वीडियो को स्किप कर सकते हैं, जो लोग नहीं जानते वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि जानकारी सब तक पहुंचे, तो इसलिए शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सभी के साथ वीडियो को शेयर करें। मैं हूं आपका दोस्त Jitu Raj. चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। तो दोस्तों, कुछ दिनों पहले हमने एक वीडियो बनाई थी अननोन ऐप जो है परमिशन वाली जो वीडियो हम लोगों ने बनाई थी कि आप किसी भी एप्लीकेशन के थ्रू अगर एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हो तो वो जो परमिशन होती है अननोन ऐप वाली, वो आपको बंद करनी होती है। तो उस वीडियो में बहुत सारे लोगों ने ये कहा था, बहुत सारे व्यूअर्स ने हमारे ये कहा था कि बाकी की जो परमिशन है उस पर भी वीडियो बनाई जाए। तो कुछ सिलेक्टेड परमिशंस है जिस पर हमें रेगुलरली ध्यान देना चाहिए और उन परमिशंस का जो यूज़ करने वाली एप्लीकेशंस है उनका काम हो जाने के बाद वो परमिशंस आपको बंद कर देनी चाहिए। यानी कि जब जब आपको उन परमिशंस की ज़रूरत पड़े एक लिमिटेड टाइम के लिए आप वो परमिशंस को ऑन करो, उसके बाद आप उसको बंद करके रख सकते हो। तो वीडियो को आप लोगों को सभी के साथ शेयर ज़रूर करना है ताकि जानकारी सब तक पहुंचे। हम लोग सेटिंग में चलेंगे।
Home. Home. Settings. Settings.
Setting को ओपन करने के बाद हम लोग ऐप्स में चलेंगे।
Adva- Google. Google. Advanced. Digital well. Battery and apps. Default. Apps.
अब ऐप में आने के बाद हमें मोर ऑप्शन में जाना है।
Apps. Search apps. More options. Pop up. Special access. Reset app. Special access.
Special access, इसमें हम लोग चलेंगे।
Special access.
अब यहाँ पर हमने जो पिछली बार परमिशन देखी थी वही है, ये है
Allowed to use data. Install unknown. Alarm. Install unknown apps.
Install unknown apps, ये परमिशन हमने देखी थी पिछली बार। लेकिन अब जो है कुछ और जो परमिशन है वो हम देखेंगे और समझेंगे कि वो परमिशन जो है आपके फ़ोन में जो है आपको चेकआउट करनी है।
Picture in picture. Device app app. Connected.
Person. All files access.
सबसे पहली परमिशन है ऑल फाइल एक्सेस। अब ये किन किन एप्लीकेशंस को होती है, मतलब किस तरह की एप्लीकेशन को होती है, पहले तो आप ये समझिए। ये जो आ, मतलब ऑल ऐप एक्सेस जो परमिशन होती है, ये परमिशन होती है मतलब आपके जो फाइल मैनेजर है या फिर कोई भी ऐसा एप्लीकेशन जो आपके फाइल मैनेजर में कोई डेटा सेव करेगा, जैसे WhatsApp आपके फाइल मैनेजर की परमिशन लेगा क्योंकि वो डेटा उसमें सेव करेगा। फाइल मैनेजर आप आपके फाइल मैनेजर आपकी जितनी भी फ़ोन में जो इंटरनल स्टोरेज में जो भी फाइल्स है उसको एक्सेस करेगा, तो वो आपके ऑल फाइल एक्सेस की परमिशन लेगा। ठीक है, कैमरा आपके फ़ोटोज़ को वो आपके फाइल मैनेजर में सेव करेगा। <clears throat> तो ऐसी एप्लीकेशंस जो है परमिशन लेगी। अब यहाँ पर ऑल फाइल एक्सेस में जो जितने भी फाइल मैनेजर है उनको आपको परमिशन देनी है। जिन जिन एप्लीकेशन को जो है आपको लगता है कि हाँ ये एप्लीकेशन ज़रूरी है आपके फ़ोन के फाइल मैनेजर एक्सेस के लिए, वो आपको देखना है और उनको ऑल फाइल एक्सेस की परमिशन यहाँ पर रहने देनी है। तो ये चीज़ आपको देखना है। यहाँ पर मतलब एग्जाम्पल के तौर पर हम इसको ओपन करेंगे और यहाँ पर देखते हैं।
All files access. Bluetooth 1.37 MB on switch.
ठीक है, अब ये ब्लूटूथ ऑन है। अब ये ब्लूटूथ ऑन क्यों है? क्योंकि ब्लूटूथ से अगर हम कोई डेटा लेते हैं देते हैं तो इसको जो ऑल फाइल एक्सेस की परमिशन लगेगी क्योंकि सारा डेटा जो है अंदर सेव होगा।
Cameralize. Com.android. Data restored. Download manage. Download manager. External storage 57.34 KB on switch.
ये सारे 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 जो है एप्लीकेशंस आपको यहाँ पर दिखाएगा। आपको अगर सिस्टम ऐप्स नहीं देखने तो यहाँ पर आप सिस्टम ऐप्स को हाइड कर सकते हो।
Stop. This app will be more options.
इसको हाइड करने का बटन है यहाँ पर,
Pop-up window. Reset. Hide system apps.
Hide system app, तो सिस्टम ऐप को हाइड कर दिया यहाँ पर।
All files access.
अब यहाँ पर देख सकते हो।
This app will be able to read, modify, and delete all files on this phone or any connected storage devices. If you allow this, the app may access files that aren't related to the app without notifying you.
ठीक है, मतलब आप भी जिस जिस भी एप्लीकेशन को आप परमिशन देते हो ऑल फाइल एक्सेस की, वो एप्लीकेशन जो है आपके फाइल मैनेजर में सारी चीज़ें कर सकता है, मतलब आपके स्टोरेज की सारी चीज़ें कर सकता है, फाइल को एक्सेस कर सकता है, रिमूव कर सकता है, डिलीट कर, कुछ भी कर सकता है मतलब। ठीक है, तो यहाँ पर सारी फाइल्स है देखिए।
App backup and restore 31.43 MB on switch.
ठीक है, अब ये ऑन है तो इसको हम ऑफ कर देंगे। ठीक है, अब अभी इसका इसकी जो है फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है, तो जब इसकी ज़रूरत पड़ेगी तब इसको हम ऑन कर लेंगे। तो इसी तरह से आपको जब जिस चीज़ की ज़रूरत हो तब आप उस चीज़ को जो है ऑन करके रखो।
Special access.
ठीक है, तब उस परमिशन को आप ऑन करो, बाद में आप आकर इसको वापस बंद कर दो। ठीक है, अब ये ऑल फाइल एक्सेस के बाद,
Connected personal and work apps.
ठीक है, पर्सनल एंड वर्क application आप यहाँ पर देख सकते हो, आपकी जो है कौन कौन सी एप्लीकेशन से जो है कनेक्टेड है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हो।
Device admin apps.
अब दूसरी जो परमिशन है यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसको आपको टाइम टू टाइम देखना है, वो डिवाइस एडमिन ऐप। तो यहाँ पर जो है कुछ ही एप्लीकेशन ऑन होने चाहिए। फिलहाल तो मैंने सारे ही ऑफ करके रखे हुए, देखिए।
Device admin apps. Device app. Device app. Assistive touch off.
Assistive touch off है,
Find my device off.
Find my device off है,
Outlook device policy off.
ठीक है, आउटलुक डिवाइस पॉलिसी ऑफ है। यहाँ पर सिर्फ फाइंड माई डिवाइस आप ऑन कर सकते हो। आपको जो है ये फाइंड माई डिवाइस को ऑन ही रखना है ताकि आपका जो डिवाइस है वो खो जाए तो आपको मिलने में आसानी हो। तो ये आपको ऑन करके रखना है। अब मेरे फ़ोन घर पे ही रहता है, इसलिए मैं इसको ऑफ, मैंने इसको ऑफ करके रखा हुआ है।
Collapse.
बैक करेंगे हम यहाँ से।
Special access.
Appear on top.
अब यहाँ पर अपीयर एंड टॉप मतलब कौन सा एप्लीकेशन जो है टॉप में ऊपर जो है यहाँ पर दिखाई देने से सारे एप्लीकेशन यहाँ पर दिखाई देंगे, देखिए।
Appear on top. Appear on top. Search apps. More up. This permission allows an app to show things on top of other apps you're using. This may interfere with your use of other apps.
ठीक है, अब इससे होगा ये कि जो भी एप्लीकेशन आप यूज़ कर रहे हो या फिर जो भी एप्लीकेशन को आप ये परमिशन दोगे तो ये किसी और एप्लीकेशन को यूज़ करते हुए इस एप्लीकेशन का कोई नोटिफिकेशन है, कोई पॉपअप है, वो अचानक से आ जाएगा मतलब सामने ही, तो ये ये परमिशन जो है इस काम आती है। तो आप इसको यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो।
Special access. Do not disturb permission.
Do not disturb permission आप अपने हिसाब से चेकआउट कर सकते हो।
Manage media. Change system settings.
अब यहाँ पर एक और सेटिंग है, change system setting. जैसे हमने कहा था पिछली बार भी कि change system setting जो है आपको हर बार यहाँ पर आपको टाइम टू टाइम आके चेक करना है, मतलब कौन सा एप्लीकेशन आपके फ़ोन की system setting को, जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है उसको चेंज करने की परमिशन ले रहा है। जैसे एग्जांपल के तौर पे किसी एप्लीकेशन से आप जो है अपने फाइल मैनेजर का डेटा डिलीट कर रहे हो या फिर रिंगटोन सेट कर रहे हो, तो रिंगटोन सेट करते समय आप अपने फ़ोन की सेटिंग से आके रिंगटोन सेट करते हो, है ना, तो उस पर्टिकुलर एप्लीकेशन से भी आप रिंगटोन को सेट कर पा रहे हो, तो वो system setting को चेंज करने की जो है परमिशन आपसे लेगा। तो यहाँ पर आके आपको वो चेकआउट करना है। वैसे ये जो परमिशन होती है system setting को चेंज करने वाली, ये सभी एप्लीकेशन में आप बंद करके रख सकते हो डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन को छोड़ के। जब जिस भी एप्लीकेशन को ज़रूरत होगी वो खुद ही परमिशन आपसे ले लेगा और उस टाइम को आप परमिशन दे के आप वापस आपका काम होने के बाद उसको आके यहाँ पर बंद कर सकते हो।
Notification access.
नोटिफिकेशन एक्सेस, ये तो आपको पता ही होगा, जिस भी एप्लीकेशन को नोटिफिकेशन की परमिशन चाहिए वो यहाँ से आपको परमिशन मांगेगा। तो आपको अगर नहीं देना है नोटिफिकेशन की परमिशन तो यहाँ से आप आपको आप बंद कर सकते हो, सारे एप्लीकेशन आपको यहाँ पे दिखाई देंगे।
Picture in picture.
अब ये picture in picture मोड काफ़ी ज़्यादा लोगों को परेशान करता है। इसमें ऐसा होता है कि आप पर्टिकुलर किसी एप्लीकेशन में हो, जैसे मान लीजिए गूगल मैप में हो और आप होम स्क्रीन पर चले जाते हो तो गूगल मैप जो है आपकी होम स्क्रीन पर भी जो picture in picture मोड में दिखाई देने लगता है। तो उसको यूज़ करने में थोड़ी सी समस्या होती है। अगर आपको picture in picture नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे आके सभी एप्लीकेशंस को ईजिली बंद कर सकते हो picture in picture मोड में। तो ये आ, सारे जो एप्लीकेशन है ये आपको picture in picture mode में दिखाई देंगे।
Use premium text message service. Allowed to use data while data saver is on.
अब डेटा सेवर ऑन होने के बाद कौन-कौन से एप्लीकेशन डेटा यूज़ करेंगे वो आप यहाँ से ऑन कर सकते हो या ऑफ कर सकते हो। कौन-कौन से एप्लीकेशन के थ्रू मतलब कौन-कौन से एप्लीकेशन डेटा सेवर ऑन होगा और उसके बाद भी जो है डेटा यूज़ कर पाएंगे, वो सेटिंग आप यहाँ से ऑन कर सकते हो।
Install alarms and reminders. Usage data access.
Usage data access आप ये यहाँ से देख सकते हो कौन-कौन सी एप्लीकेशन जो है आप क्या यूज़ कर रहे हो, क्या सेंड कर रहे हो, क्या कर रहे हो, सारा जो डेटा एक्सेस है वो उसकी जो है सारा डेटा रखे तो आप यहाँ से चेक कर सकते हो। यूसेज आप क्या यूज़ कर रहे हो, उसका एक्सेस किन किन के किन किन एप्लीकेशन के पास है वो आप यहाँ पे आके चेकआउट कर सकते हो। मोस्ट ऑफ गूगल की सारी एप्लीकेशन के पास ये डेटा रहता है।
VR helper services. Wi-Fi control.
वाईफाई कंट्रोल, कौन सा एप्लीकेशन जो है आपका वाईफाई ऑन कर सकता है या स्कैन करके कनेक्ट कर सकता है, वो परमिशन आप यहाँ से आके चेकआउट कर सकते हो।
Turn screen on.
ठीक है, तो ये कुछ परमिशन है, ये आपको यहाँ पर आके चेकआउट करना है टाइम टू टाइम।
Collapse. Drop. Selfie video. Pause.
जैसे आप इसको चेकआउट करते रहोगे टाइम टू टाइम तो आपकी प्राइवेसी जो है हमेशा जो है सिक्योर रहेगी, आप हमेशा सिक्योर रहोगे। और जो है आपका इससे जो है बैटरी भी आपकी बहुत सारी बचेगी और जो है फ़ोन का जो है आपका जो परफॉर्मेंस है वो भी जो है इंक्रीज़ होगा। तो टाइम टू टाइम आके इन सारी परमिशन को आप चेक ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़रूर सभी के साथ शेयर करें।
Stop. 0812. Stop.
चैनल पे अगर नए हो सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करें। मैं मिलूंगा किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।